अगर सफल होना चाहते हो तो अपनी इच्छाओं को कंट्रोल में रखो, इससे पहले कि आपकी सारी इच्छाएं आपको कंट्रोल करने लगे। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे 12 जनवरी के CURRENT AFFAIRS पर। देखिए आज इस वीडियो में टोटल हम 11 CURrent AFFAIRS पे डिस्कस करेंगे और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन अपडेट पूछे जाएंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों का जवाब देना है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के CURrent AFFAIRS के PDF की लिंक मिल जाएगी। और देखिए इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का CURrent AFFAIRS सेशन। सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के CURrent AFFAIRS सेशन के दौरान पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए कल के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न था कि हाल ही में किस स्थान पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण शुरू हुआ। तो देखिए ये शुरू हुआ है महाराष्ट्र के पुणे में। और देखिए दूसरा प्रश्न था कि विश्व बैंक के ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट के अनुसार 2019-20 के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत की दर से बढ़ेगी। तो देखिए जो भारत की अर्थव्यवस्था है ये 2019-20 के दौरान जो है 7.5% की दर से बढ़ेगी, ऐसा विश्व बैंक के ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट में कहा गया है। और देखिए अगला प्रश्न था कल का कि हाल ही में किस संविधान संशोधन के द्वारा संसद में आर्थिक रूप से पिछड़े सवर्णों को नौकरी और शिक्षण संस्थानों में 10% आरक्षण देने वाला विधेयक पारित किया गया। तो देखिए ये पारित किया गया है 124वें संविधान संशोधन के द्वारा। और देखिए अगला प्रश्न था कल का कि हाल ही में कांग्रेस ने निम्न में से किसे महिला कांग्रेस की पहली ट्रांसजेंडर राष्ट्रीय महासचिव नियुक्त किया है। तो देखिए इनका नाम है अप्सरा रेड्डी। और अगला प्रश्न था कि हॉट स्टार के किस पूर्व चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने फेसबुक इंडिया के उपाध्यक्ष और मैनेजिंग डायरेक्टर का कार्यभार संभाल लिया है। तो देखिए इनका नाम है अजीत मोहन। तो ये थे आपके कल के क्वेश्चन अपडेट के सभी सही उत्तर। और आज के CURrent AFFAIRS का पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर देश के पेंट उद्योग की शीर्ष संस्था इंडियन पेंट एसोसिएशन द्वारा उनतीसवां द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन आयोजित किया गया। तो देखिए ये प्लेस आपका है आगरा, उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में जो है उनतीसवां द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन जो है ये आपका आयोजित किया जा रहा है। देखिए ये आपका जो है ग्यारह तारीख को शुरू हुआ है, ग्यारह जनवरी को, और ये तेरह जनवरी को समाप्त हो जाएगा। ठीक है, और देखिए एक खास बात है, इसकी एक थीम भी डिसाइड की गई है। तो जो आपका उनतीसवां द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन है इसकी थीम है 2019 के लिए पेंट्स पे चर्चा नए आयाम। तो इस चीज़ को एक लाइन में बता रहा हूँ, दिमाग में फिट कर लीजिए। देखिए जो आपका उनतीसवां द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन है ये उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में आयोजित किया जा रहा है। ये ग्यारह तारीख को स्टार्ट हुआ है, ग्यारह जनवरी को, और ये तेरह जनवरी 2019 तक चलेगा। और इस बार के लिए यानी कि उनतीसवें द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन 2019 के लिए जो है इसकी थीम है पेंट्स पे चर्चा नए आयाम। तो ये सभी खास बातें याद रखना है। और देखिए आपको अलर्ट करना चाहूँगा कि जो आपका अट्ठाईसवां द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन था इसके बारे में एग्जाम में खूब पूछा जा रहा था, तो अब जो है उनतीसवें द्विवार्षिक भारतीय पेंट सम्मेलन के बारे में पूछेगा। ठीक है, तो आयोजन स्थल, डेट और इसकी थीम याद रखेगा।
और देखिए दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच के पद से हटा दिया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके हरेंद्र सिंह हैं, इनको जो है भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच के पद से हटा दिया गया है। तो ये आपके हरेंद्र सिंह जी हैं। और देखिए ये फैसला जो है हॉकी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के खराब प्रदर्शन के कारण लिया गया। तो फिर से एक लाइन में बता दूं क्योंकि ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए अभी हाल ही में हरेंद्र सिंह को भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच के पद से हटा दिया गया है और ये फैसला लिया गया है हॉकी वर्ल्ड कप 2018 में जो है टीम इंडिया के खराब प्रदर्शन के कारण। 2018 में जो आपका हॉकी वर्ल्ड कप आयोजित किया गया था, ठीक है, इंडिया ने बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं किया था, इसलिए जो है इनको हटा दिया गया। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि किस भारतीय मुक्केबाज ने अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ यानी कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की नवीनतम विश्व रैंकिंग में नंबर एक स्थान प्राप्त किया है? तो देखिए इनका नाम है एमसी मैरी कॉम। और देखिए एमसी मैरी कॉम के बारे में खास बात यह है कि इनको सुपर मॉम के नाम से जाना जाता है और साल 2018 में जो है इनको बीएसएनएल का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। तो ये खास बात इनके बारे में है। अब थोड़ा सा हम अपने टॉपिक पर लौट आते हैं कि कितने भार वर्ग में जो है ये पहले स्थान पर काबिज हुई हैं। तो देखिए जो आपकी एमसी मैरी कॉम है ये जो है 48 किलोग्राम वजन वर्ग में 1700 अंक लेकर जो है शीर्ष स्थान पर काबिज हुई हैं, ठीक है। और देखिए खास बात और है, इन्होंने पिछले साल नई दिल्ली में जो है वर्ल्ड चैंपियनशिप जीता था छठी बार, ठीक है। तो छठी बार इन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने का रिकॉर्ड बनाया था। और देखिए जो आपकी इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है इसकी रैंकिंग में कुछ अन्य भारतीय खिलाड़ियों की रैंकिंग भी आपको बतानी है, उनकी रैंकिंग भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। लेकिन इससे पहले एक बार फिर से रिवाइज करा दूं कि भारतीय मुक्केबाज यानी कि Indian boxer MC Mary Kom जो है ये इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की नवीनतम रैंकिंग पे रैंकिंग में जो है 48 किलोग्राम वजन वर्ग में पहले स्थान पर काबिज हुई है, ठीक है। और देखिए इसके अलावा जो भारत की पिंकी जांगड़ा है, ठीक है, तो पिंकी जांगड़ा इक्यावन किलोग्राम वजन वर्ग में आठवें स्थान पर हैं और मनीषा माऊ जो है ये चौवन किलोग्राम भार वर्ग में आठवें स्थान पर हैं। सोनिया लाठे जो है ये संतावन किलोग्राम वर्ग में दूसरे स्थान पर हैं और भारत की जो सिम, सिमरनजीत कौर हैं ये चौंसठ किलोग्राम वजन वर्ग में जो है चौथे स्थान पर हैं। और जो भारत की महिला बॉक्सर हैं एल सरिता देवी ये साठ किलोग्राम वजन वर्ग में सोलहवें स्थान पर है, ठीक है। और जो आपकी आखिरी हैं लवलीन बोरगोहेन, ठीक है, तो लवलीन बोरगोहेन जो है ये उनहत्तर किलोग्राम वजन वर्ग में पांचवें स्थान पर काबिज हैं, जो आपकी ए आई बी ए की नवीनतम रैंकिंग है इसमें, ठीक है। तो ये खास बात याद रखिएगा, इसको नोट भी कर लीजिए, इनमें से किसी का नाम भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की। देखिए जो आपका इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है ये ए आई बी ए के नाम से जाना जाता है शॉर्ट में, और इसके वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है इनका नाम है गफूर राखीमो और इसका हेडक्वार्टर यानी कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर है लुसाने स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना 1946 में की गई थी। तो ये सभी खास बातें आप याद रखिएगा। और देखिए चौथा प्रश्न है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2019 के 19 में जो है भारत किस स्थान पर है? तो देखिए जो आपका हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2019 है इसमें भारत जो है 79वें स्थान पर है, ठीक है। ये खास बात याद रखिएगा। और देखिए इसके बारे में जो है अभी एग्जाम में पूछा गया था, 2018 की रैंकिंग पूछी गई थी एग्जाम में, तो अब 2018 वाला भूल जाइए, अब 2019 वाला आपको याद रखना है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2019 में जो है भारत की रैंकिंग है 79 में, ठीक है, यानी कि उन्यासीवें स्थान पर है। और देखिए जो आपका हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है 2019 का, इसमें पहले स्थान पर आपका जापान है और इसमें जो हमारा पड़ोसी देश चीन है, ठीक है, ये उनहत्तरवें स्थान पर है और भारत जो है उन्यासीवें स्थान पर है। और देखिए पिछले कई सारे एग्जाम में जो है 2018 का जो आपका हेनले पासपोर्ट इंडेक्स था, ठीक है, उसके बारे में कंपेरेटिव क्वेश्चंस आए थे, तो उन सभी को मैं कवर कर लेता हूँ ताकि आपका जो है इससे रिलेटेड कोई प्रश्न गलत ना हो। देखिए साल 2018 में जो है भारत की रैंकिंग क्या थी ये भी आप जान लीजिए। देखिए भारत जो है ये साल 2018 में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जो है इक्यासीवें स्थान पर था और इस साल जो है ये 79वें स्थान पर आ गया है, यानी कि टोटल दो स्थानों की बढ़त प्राप्त हुई है भारत को हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। और देखिए जो आपका जापान है, ठीक है, ये जापान पिछले साल भी टॉप पे था और इस साल भी जो है टॉप पे बना हुआ है, ठीक है। और देखिए जो आपका ये हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी यानी कि IATA द्वारा उपलब्ध कराए गए डेटा पर आधारित है और इसमें टोटल 199 पासपोर्ट और 227 यात्रा गंतव्य शामिल हैं इस सर्वे में, ठीक है। यानी कि सरल शब्दों में कहें कि जो आपका इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है, ठीक है, इसने टोटल 199 देशों का पासपोर्ट और टोटल 227 यात्रा गंतव्य जो है शामिल किया अपने सर्वे में, ठीक है। और वहाँ के जो है डाटा कलेक्ट किए और फिर ये जो है इंडेक्स इसने बनाया, जिसमें जापान पहले स्थान पर है, चीन जो है ये 69वें पोजीशन पे है और भारत जो है 79वें पोजीशन पे है। तो ये खास बात याद रखिएगा, ये सभी रैंकिंग जितनी बताई है मैंने ये तीनों एग्जाम में पूछी जाएगी। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में निकोलस मादुरो ने 10 जनवरी 2019 को लगातार दूसरी बार किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो देखिए ये राष्ट्रपति बने हैं वेनेजुएला के, तो ये आपके निकोलस मादुरो हैं। फिर से आपको एक लाइन में बता दूं कि निकोलस मादुरो जो है ये 10 जनवरी 2019 को लगातार दूसरी बार जो है वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में जो है इन्होंने शपथ ली है। और देखिए वेनेजुएला की बात कर लेते हैं। देखिए वेनेजुएला जो आपका ये साउथ अमेरिकन कंट्री है और इसके प्रेसिडेंट है निकोलस मादुरो और इसकी कैपिटल है कैरेकस। तो वेनेजुएला के बारे में एक खास बातें याद रखिएगा। और छठा प्रश्न है कि किस व्यक्ति को 2020 टोक्यो ओलंपिक के लिए सेफ डे मिशन नामित किया गया है? तो देखिए इनका नाम है वीरेंद्र प्रसाद वैश्य। और वीरेंद्र प्रसाद वैश्य कौन है? देखिए जो आपके वीरेंद्र प्रसाद वैश्य हैं ये वर्तमान में भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो एक लाइन में फिर से याद कर लीजिए कि 2020 टोक्यो ओलंपिक के लिए सेफ डे मिशन नामित किया गया है वीरेंद्र प्रसाद वैश्य को, जो कि वर्तमान में भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष हैं। और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निम्नलिखित में से किस राज्य में तीन नए एम्स की स्थापना को मंजूरी दी है? तो देखिए तो देखिए ये राज्य आपके हैं गुजरात और जम्मू कश्मीर। तो देखिए ये कहाँ कहाँ पे बनाया जाएगा, एग्जैक्ट लोकेशन बताता हूँ इन तीनों एम्स की, और इसको आप नोट भी कर लेंगे अभी, ठीक है। देखिए जो आपका जम्मू है तो जम्मू के विजयनगर में पहला एम्स बनाया जाएगा और दूसरा आपका बनाया जाएगा कश्मीर के पुलवामा के अवंतीपुर में और तीसरा आपका गुजरात के राजकोट में बनाया जाएगा। तो इन तीनों को आप नोट कर लीजिए। ये प्रश्न ऐसे प्रश्न एग्जाम में खूब पूछे जा रहे हैं कि कौन से एम्स की स्थापना कहाँ पे की जाएगी, किस राज्य में, ठीक है। और अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किन राज्यों में एम्स की स्थापना को मंजूरी दी है, तो ऐसे प्रश्न एग्जाम में खूब पूछे जा रहे हैं, तो इसको आप नोट करते रहिए।
और देखिए आठवां प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उन्नत मॉडल एकल खिड़की यानी कि एडवांस्ड मॉडल सिंगल विंडो के विकास पर किस देश के साथ सहमति पत्र यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को स्वीकृति प्रदान की है? तो देखिए ये देश आपका जापान है। और ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर से रिवाइज करना चाहूंगा, आपको ध्यान सुनिएगा। देखिए अभी हाल ही में भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो है जापान के साथ उन्नत मॉडल एकल खिड़की यानी कि एडवांस्ड मॉडल सिंगल विंडो के विकास पर जो है एक सहमति पत्र यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को जो है स्वीकृति प्रदान की है। और इससे भारत और जापान को लाभ क्या होगा? देखिए इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि सहमति पत्र से जो है कारोबार से जुड़े कार्यों हेतु आवश्यक प्रशासनिक प्रक्रियाओं के लिए उन्नत मॉडल एकल खिड़की के विकास और भारत में केंद्र एवं राज्य सरकारों में इस पर अमल के लिए भारत और जापान के बीच जो है सहयोग सुनिश्चित होगा और इससे जो है निवेश करना सुविधाजनक हो जाएगा। तो जो आपका ये उन्नत मॉडल एकल खिड़की है इससे जो है निवेश करना सुविधाजनक हो जाएगा। तो ये सभी खास बातें याद रखिएगा। और आपका जो जापान है इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जापान जो है आपका एक ईस्ट एशियन कंट्री है और जो जापान है इसकी टोटल पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या है बारह दशमलव छः आठ करोड़। ये दो हज़ार सत्रह का आंकड़ा है वर्ल्ड बैंक का, ठीक है, यानी कि विश्व बैंक के दो हज़ार सत्रह के आंकड़ों के अनुसार जापान की टोटल जनसंख्या बारह दशमलव छः आठ करोड़ है। जापान की कैपिटल है टोक्यो, जापान की करेंसी है जापानीज येन और जापान के प्रधानमंत्री का नाम है शिंजो आबे। और देखिए खास बात मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए जो जापान की मुद्रा है ये खूब एग्जाम में पूछी जाती है। तो जापान की मुद्रा है जापानीज येन। और जापान के बारे में एक खास बात और है, जापान की जो संसद है, ठीक है, जो जापान की संसद है इसको हम कहते हैं डायट। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया कि किस देश की संसद को डायट कहते हैं, तो जापान की संसद को हम डायट के नाम से जानते हैं। और नौवां प्रश्न है कि भागीदारी शिखर सम्मेलन का 25वां संस्करण यानी कि twenty fifth edition of partnership summit किस स्थान पर आयोजित किया जा रहा है? तो देखिए ये आपका जो है मुंबई में आयोजित किया जा रहा है और ये 12 तारीख को स्टार्ट होगा आपका आज, और ये आज स्टार्ट होगा और ये कल खत्म हो जाएगा, ठीक है, यानी कि 12 से 13 जनवरी 2019 इसकी डेट रहेगी। और देखिए जो आपका ये twenty fifth edition of partnership summit यानी कि भागीदारी शिखर सम्मेलन का 25वां संस्करण, ठीक है, इस दो दिवसीय कार्यक्रम का उद्घाटन जो है ये भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा आज किया जाएगा। और देखिए इस शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है ये औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, भारत सरकार और जो आपका महाराष्ट्र राज्य सरकार है और भारतीय उद्योग परिसंघ है, इस इन सभी के द्वारा जो है मिलकर किया जाएगा। तो ये खास बातें आप याद रखें। लेकिन फिर से एक लाइन में बता दूं कि जो आपका भागीदारी शिखर सम्मेलन का 25वां संस्करण यानी कि twenty fifth edition of partnership summit है, ये आपका मुंबई में 12 से 13 जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक आयोजित किया जाएगा, ठीक है। और देखिए दसवां प्रश्न आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान सुनेगा, ये प्रश्न निश्चित रूप से एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए ये प्रश्न है कि हाल ही में शरद कमल ने किस खिलाड़ी को हराकर नौवीं बार राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो देखिए जो आपके शरद कमल है ये नौवीं बार जो है राष्ट्रीय टेबल टेनिस के चैंपियन बने हैं जी साथियान को हराकर। और इसी के साथ इन्होंने जो है कमलेश मेहता का वर्षों पुराना रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। तो नौवीं बार जो है राष्ट्रीय टेबल टेनिस के चैंपियन बने हैं शरद कमल, ये पॉइंट आपको याद रखना है एक लाइन में। और देखिए जो आपके शरद कमल है ये वर्तमान में जो है विश्व के तीसवें नंबर खिलाड़ी हैं और जो आपके जी साथियान है ये वर्तमान में जो है विश्व के इकतीसवें नंबर के टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं।
और देखिए जो आपके शरद कमल है, इन्होंने जी साथियान को ग्यारह तेरह, ग्यारह पाँच, ग्यारह छः, पाँच ग्यारह, दस बारह, ग्यारह छः और चौदह बारह से जो है फाइनल मुकाबले में हराकर जो है ये चैंपियनशिप जीती है। तो याद रखना एक लाइन में कि शरद कमल जो है ये नौवीं बार राष्ट्रीय टेबल टेनिस के चैंपियन बने हैं जी साथियान को हराकर। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न भी इसी टेबल टेनिस चैंपियनशिप से रिलेटेड है। ग्यारहवां प्रश्न आपका है कि हाल ही में अर्चना कामत ने किस खिलाड़ी को हराकर राष्ट्रीय टेबल टेनिस 2019 चैंपियनशिप में महिला वर्ग का खिताब जीता? तो देखिए जो अर्चना कामत है, इन्होंने जो है ऋत्विका सिन्हा राय को हराकर राष्ट्रीय टेबल टेनिस 2019 में महिला वर्ग का खिताब जीता है इस बार। और देखिए जो आपकी अर्चना कामत, इन्होंने फाइनल मुकाबले में ऋत्विका सिन्हा को बारह दस, छः ग्यारह, ग्यारह नौ, बारह दस और सात ग्यारह, ग्यारह तीन से जो है पराजित करके ये खिताब जीता है। तो फिर से एक लाइन बता दूं, ये प्रश्न एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको फिर से ध्यान से सुनना है। देखिए जो अर्चना कामत है ये टेबल टेनिस की प्लेयर हैं और इन्होंने भी हाल ही में ऋत्विका सिन्हा राय को हराकर जो है राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2019 का खिताब महिला वर्ग का जो है जीत लिया है, ठीक है। और देखिए जो आपका ये चैंपियनशिप है ये कहाँ पे आयोजित किया गया था इसके बारे में भी जान लीजिए। तो देखिए जो आपका ये राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप है 2019 का, ठीक है, ये ओडिशा के कटक में जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया गया था और ये इस बार का जो है अस्सीवां राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप था, ठीक है। और ये 5 से 10 जनवरी 2019 तक आयोजित किया गया था और इस मेगा चैंपियनशिप में देश के विभिन्न हिस्सों से टोटल 550 खिलाड़ियों सहित टोटल 35 टीमों ने जो है पार्टिसिपेट किया था। तो ये सभी खास बातें याद रखिएगा इस अस्सीवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप के बारे में। तो ये थे आपके आज के CURRENT AFFAIRS. हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन ऑफ डे पे। देखिए आज का पहला प्रश्न आपके लिए है कि विश्व हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, इसका सही उत्तर कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगला प्रश्न आपके लिए है कि हाल ही में भारत ने ईरान को ईरान के किस बैंक को जो है मुंबई में शाखा खोलने की अनुमति दी है, तो इस बैंक का नाम बताइए, ईरान का कौन सा बैंक है। और अगला प्रश्न आपके लिए कि इस फुटबॉलर ने African football player of the year का पुरस्कार जीता है हाल ही में, इनका नाम बताइए जल्दी से। और अगला प्रश्न आपके लिए कि नासा की किस उपग्रह ने हाल ही में पृथ्वी से तीन गुना बड़े ग्रह की खोज की है, तो इस उपग्रह का नाम बताइए, कौन सा उपग्रह है वो। तो देखिए इसके बारे में मैंने कल बहुत ही डिटेल में बताया था कि कौन सा ग्रह खोजा गया है और उसकी क्या विशेषताएं हैं और ये किस उपग्रह के द्वारा खोजा गया है नासा के। तो कल का वीडियो देख के आप रिवाइज कर लीजिएगा, ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और देखिए अगला प्रश्न आपके लिए है, पोलावरम परियोजना जो है किस राज्य से संबंधित है, तो जल्दी से बताइए। देखिए कल मैंने पोलावरम परियोजना के बारे में बहुत ही डिटेल में बताया था, तो कल का वीडियो जरूर देख के रिवाइज कर लीजिएगा और इसका उत्तर अभी जो है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो इसी के साथ आज का CURRENT AFFAIRS यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल CURRENT AFFAIRS, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर कर दीजिएगा, जो नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन उनको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए अगर आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करना चाहते हैं, Twitter पे फॉलो करना चाहते हैं, हमारा Telegram study group ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp Study Group ज्वाइन करना चाहते हैं और हमारा facebook पेज लाइक करना चाहते हैं, तो इन सभी की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप इन सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.